What is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ 2023 Hyundai micro suv के बारे में। और ये गाड़ी में जो है आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल जाती है। मैं आप लोगों को सारे Features, इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और मैं आप लोगों को बता दूं कि जब से टाटा पंच आई है, इस गाड़ी ने तहलका मचा रखा है इंडियन मार्केट में। और इसी को देखते हुए जो Hyundai है वो भी अपनी माइक्रो SUV को काफ़ी ज़्यादा जल्दी लॉन्च करने वाली है। काफ़ी ज़्यादा जल्दी से मेरा मतलब है कि 2023 में आपको ये गाड़ी जो है देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि Hyundai की तरफ से ही कंफर्म हो चुका है कि ये अपनी नई सब कॉम्पैक्ट यूवी जो है इंडिया में लॉन्च करने वाली है, जो कि टाटा पंच, मारुति इग्निस और महिंद्रा के you we hundred को कम्पीट करेगी। इस गाड़ी का कोड नेम जो है वो ए आई थ्री है और ये गाड़ी जो है वो बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है जो कोरियन स्पेक casper हमको देखने को मिल जाती है उससे। ये चीज कंफर्म करी है तरुण गर्ग ने, जो कि डायरेक्टर्स हैं सेल्स एंड मार्केटिंग के Hyundai Motors India के। और इस गाड़ी के हमको काफी ज्यादा स्पाई शॉट्स भी देखने को मिले हैं और ये स्पाई शॉट जो है वो काफी ज्यादा डिफरेंट है जो हमको Hyundai की casper देखने को मिल जाती है, जो कि ऑलरेडी सेलेक्ट मार्केट्स में लॉन्च हो चुकी है। सबसे पहले तो अगर मैं आप लोगों से बात करता हूँ टाटा पंच के बारे में, तो जब से टाटा पंच आई है इस गाड़ी ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 12,000 यूनिट जो है एवरेज मंथली सेल्स में करे हैं। उसको देखते ही Hyundai भी अपनी गाड़ी को लॉन्च कर रही है, जिसका कोड नेम है ए आई थ्री। और ये गाड़ी जो है वेन्यू से थोड़ा सा नीचे सेट करेगी, जो कि इसको स्मॉलेस्ट यूवी बना देगा इंडिया का। 2023 Hyundai micro suv का टेस्ट भी स्पॉट किया गया था साउथ कोरिया में। इंडिया में भी इसकी टेस्टिंग काफी ज्यादा जल्दी हमको देखने को मिलने वाली है। सबसे पहले तो Hyundai ने सेंट्रो को डिसकंटिन्यू करा, जो कि के वन प्लेटफॉर्म पर बेस्ड थी। ये गाड़ी भी के वन प्लेटफॉर्म पर ही बेस्ड रहने वाली है। Hyundai Santro को डिसकंटिन्यू करने के बाद इस गाड़ी को लॉन्च करने का एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जबकि Hyundai Santro काफी ज्यादा अच्छी सेल्स कर रही थी, जहां पे 2500 से लेकर 3000 यूनिट्स पर मंथ जो है ये गाड़ी बिक रही थी। बट उसके बाद भी Hyundai ने इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया। हम लोगों को ऐसा ही लगता है कि इस गाड़ी को डिसकंटिन्यू करने का मकसद यही था कि इस गाड़ी को Hyundai की माइक्रो SUV को लॉन्च करने का प्लान Hyundai की तरफ से है। मैं आप लोगों को कुछ Features के बारे में बता देता हूँ। इस गाड़ी में हमें एलईडी डीआरएल्स देखने को मिल जाएंगे फ्रंट में, जो कि काफी ज्यादा डिफरेंट है casper से। आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे, ये हमको रेक्टेंगल टाइप देखने को मिल जाता है, वहीं casper में हमको राउंड देखने को मिल जाता है। अगर मैं आप लोगों से बात करता हूँ रियल टेल लाइट्स की, वो भी हमको काफी ज्यादा डिफरेंट देखने को मिल जाती है। आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन में कि स्पाई शॉट्स और casper में कितना ज्यादा डिफरेंट है इसकी टेल लाइट में। मैं आप लोगों से इसके डायमेंशन के बारे में बात कर सकता हूँ। तो अगर मैं casper की बात करता हूँ तो casper का डायमेंशन जो था वो 3595 mm लॉन्ग था, 1595 mm वाइड था, 1575 mm टॉल था और ये काफी डिसेंट व्हील बेस प्रोवाइड करता था ऑफ 2400 मिलीमीटर। और ये गाड़ी का जो कैबिन है वो सिर्फ और सिर्फ चार लोगों के लिए ही बनाया गया था और इस गाड़ी को लाइट कार रेगुलेशंस में भी रखा गया था साउथ कोरिया के मार्केट में। बट मैं आप लोगों को बता दूं कि टाटा पंच का डायमेंशन जो है वो काफी ज्यादा बड़ा है इस गाड़ी से, जो कि 3827 mm लॉन्ग है, 1742 mm वाइड है, 1615 mm टॉल है। वहीं इसका 2445 mm का हमको व्हील बेस देखने को मिल जाता है। और मैं आप लोगों को बताऊं कि India spec Hyundai micro SUV भी हमको कुछ इसी टाइप की देखने को मिल जाएगी, यानी कि ये गाड़ी जो है वो casper से थोड़ी सी बड़ी होने वाली है। इसके Features के बारे में आप लोगों को बताता हूं तो इसमें हमको काफी ज्यादा अच्छे Features देखने को मिल जाते हैं और काफी ज्यादा फीचर जो है वो casper से ही लिए गए हैं। इसमें हमें एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएंगे, टेल लैम्प्स भी हमको एलईडी देखने को मिल जाएंगी, आठ इंच का इंफोटेनमेंट टच स्क्रीन यूनिट देखने को मिल जाएगा, डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिल जाएगा, electric sunroof, three drive modes हमें इसमें देखने को मिल जाएंगे, सेवन एयर बैग्स और ड्राइव असिस्ट सिस्टम भी हमें इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। और मैं आप लोगों को बताऊं तो ये गाड़ी जो है हमें सिक्स एक्सटीरियर कलर ऑप्शंस में देखने को मिल जाएगी और साथ ही साथ थ्री इंटीरियर थीम्स भी इस गाड़ी में प्रोवाइड की जाएगी। काफी ज्यादा फीचर जो है वो casper से ही लिए गए हैं, जैसे कि हमको इसमें सनरूफ भी देखने को मिल जाता है जो कि टाटा पंच में हमको प्रोवाइड नहीं किया जाता है। टॉप वेरिएंट्स की बात करता हूं तो टॉप वेरिएंट्स में हमें सिक्स एयर बैग्स तक भी देखने को मिल जाएंगे, साथ ही साथ अदर इंपॉर्टेंट सेफ्टी फीचर्स भी इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। अगर मैं आप लोगों से बात करता हूँ इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इंडियन स्पेक जो Hyundai micro suv होने वाली है उसमें हमें 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाएगा, फोर सिलेंडर जो कि 81 bhp की पावर प्रोड्यूस करेगा, साथ ही साथ 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करेगा और साथ ही साथ के पेट्रोल के साथ सीएनजी ऑप्शन में भी हमको प्रोवाइड की जाएगी। ट्रांसमिशन ऑप्शन के बारे में आप लोगों को बताऊं तो इसमें हमें मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग मेरे को नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इस गाड़ी के बारे में क्या लगता है, क्या आप इस गाड़ी का वेट कर रहे हो। और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो मेरे चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को भी जरूर से लाइक कर देना और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।